पूरी दुनिया में इस समय अमेरिका और नाटो पर यूक्रेन के साथ विश्वासघात करने का आरोप लगाया जा रहा है। खुद यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने भी यूक्रेन का साथ ना देने पर अमेरिका, नाटो और पश्चिमी देशों पर विश्वासघात का आरोप लगाया है। ज़ेलेंस्की ने तो यहां तक कहा कि पश्चिमी देशों ने यूक्रेन को युद्ध की आग में झोंक दिया है। युद्ध में शामिल ना होने के फैसले को लेकर अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन इस समय पूरी दुनिया के निशाने पर है। हालांकि बाइडन ने रूस के खिलाफ और अधिक सख्त प्रतिबंध लगाए जाने की बात कही है, पर युद्ध में शामिल ना होने के फैसले को वो डिफेंड नहीं कर पा रहे हैं। अब सवाल उठता है कि यूक्रेन को रूस के खिलाफ भड़काकर क्यों शक्तिशाली देशों ने रूस का प्रतिरोध करने की हिम्मत नहीं दिखाई। अमेरिका के पीछे हटने की रणनीति को हम 5 कारणों से समझेंगे। पहला है, नाटो का सदस्य देश नहीं है यूक्रेन। यूक्रेन नाटो या अमेरिका के किसी मिलिट्री अलायंस के हिस्से में नहीं आता है। ये अमेरिका का पड़ोसी देश भी नहीं है और वहां पर अमेरिका का कोई सैनिक अड्डा भी नहीं है। नाटो के आर्टिकल 5 में कहा गया है कि नाटो के किसी भी सदस्य देशों पर हमला नाटो के सभी देशों पर हमला माना जाएगा और यूक्रेन तो नाटो का सदस्य है ही नहीं। वो बात अलग है कि सारी लड़ाई ही इसी की वजह से हो रही है। दूसरा, यूक्रेन में अमेरिका का कोई व्यापारिक फायदा नहीं है। आमतौर पर अमेरिका दुनिया की उन्हीं देशों में दखल देता है जहां पर तेल भंडार पर्याप्त हो या फिर अमेरिका का बड़ा व्यापारिक हित प्रभावित हो रहा हो। लेकिन यूक्रेन में ना तो अमेरिका का कोई व्यापारिक हित है और ना ही वहां कोई तेल भंडार है। ऐसे में यूक्रेन के साथ लड़ाई में उतरने से अमेरिका का सिवाय नुकसान के कोई फायदा होता नहीं दिख रहा है। तीसरा, 3/4 अमेरिकी लड़ाई के पक्ष में नहीं है। अमेरिका में हाल ही में हुए APNORC के सर्वे में सामने आया है कि 72% अमेरिकी रूस यूक्रेन युद्ध में कोई बड़ी भूमिका निभाने के पक्ष में नहीं है। सर्वे में भाग लेने वाले लोगों का ज़्यादा ध्यान लोकल मुद्दों पर है, जैसे इन्फ्लेशन। इसके अलावा अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शन आने वाले हैं, जिसके लिए बाइडन को अमेरिका के स्थानीय मुद्दों पर ध्यान देना ज़्यादा लाजमी लग रहा है। चौथा, अमेरिका के शामिल होने का मतलब है विश्व युद्ध। अमेरिका के ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के मत है कि दुनिया के दो सबसे ज़्यादा परमाणु शक्ति संपन्न देशों के बीच युद्ध किसी के भी हित में नहीं होगा। अगर बाइडन रूस के सामने जाकर युद्ध करते हैं तो चीन सहित कई देश रूस के पक्ष में आ जाते हैं और फिर विश्व युद्ध शुरू हो जाता है। पांचवा, आतंकी संगठन से नहीं महाशक्ति से है मुकाबला। हाल ही में बाइडन ने एक इंटरव्यू में कहा था कि यूक्रेन में अमेरिका का सामना किसी आतंकी संगठन से नहीं बल्कि दुनिया की शक्तिशाली देशों में से एक से मुकाबला है। ऐसे में अमेरिका के युद्ध में शामिल होने से दुनिया के सामने बड़ा संकट पैदा हो जाता है। बाइडन ने कहा था कि अमेरिका के युद्ध में शामिल होने से हालात और जटिल हो जाते हैं। तो यही है वो 5 वजहें जिसकी वजह से अमेरिका इस जंग में यूक्रेन की तरफ शामिल नहीं हो रहा है। आज की वीडियो में महज इतना ही। आप देख रहे थे ग्लोबल now 24/7। Video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं तुषार, धन्यवाद।